ग्राम पंचायत पिपलिया में चौदहवां ख अस्सी हजार की तलाई छह माह में ही फूटी। वही जनपद अध्यक्ष सरदार रावत ने किया मौका मुआयना, वही जनपद सीईओ इंजीनियर कार्यवाही का आश्वासन ही देते रहे। भीकनगांव तहसील के पिपलिया पंचायत में नवनिर्मित तलाई बनाई गई थी, जो मात्र कुछ महीनों में ही टूट गई, जहां जिसमें एकत्रित पानी बह गया। जनपद सीईओ ओपी शर्मा को जब अवगत करवाया गया तो उन्होंने कार्यवाही करने का बोला, किंतु कार्यवाही कागजों पर होती उससे पहले ही मंत्री सचिव ने बिना इंजीनियर जांच के फूटी हुई तलाई पर जेसीबी मशीन से मिट्टी फूटे हिस्से में मिट्टी डालकर रिपेयर का कार्य करवाया जा रहा था। ग्रामीणों का कहना है कि पानी पूरी तलाई से नीचे से निकल रहा था, किंतु सचिव मंत्री अपनी मनमानी करते रहे। मंत्री सचिव को रसूखदार राजनेताओं का संरक्षण प्राप्त है। वहीं जनपद अध्यक्ष सरदार रावत ने मौका मुआयना किया, जिस पर जनपद पंचायत सीईओ को कार्यवाही के लिए तीन दिन का समय दिया था। सरदार रावत ने सीईओ ओपी शर्मा एवं एसडीएम महोदय को जांच के लिए अवगत करवाया है, फिर भी बगैर जांच के मंत्री सचिव अपना काम जोरों से कर रहे हैं। अब देखना यह भी होगा कि जनपद सीईओ कार्यवाही करते हैं या यूं ही लीपापोती कर ठंडे बस्ते में डाल दिया जाएगा। UNITINDIANEWS के लिए भीकनगांव से आत्माराम पटेल की रिपोर्ट।
जगह जगह से फूटा हुआ है। जगह जगह से फूटा हुआ है।
ये तो इनने अलग से डाला हुआ है।
ये आप भी डाला है ये सब। ये सब।